नमस्कार आप सभी का स्वागात है यूटूब चैनल कुमार फिनांस पर एलकाई एमिन्स केमिकल्स लिमिटेट जो की स्पैसिलिटी केमिकल सेक्टर से बिलॉंग करने वाली एक कमपनी है तबसे इसीव का माइना में 60 या 75 परसेंट उपर जाचुका है तो किताब इस सेयर का मार्केट प्राइज 45-46 उर्प्या के रेजे चला करता था जो दब 8,000 उर्प्या को estás कर चुका है दैखा जा तो यह सेयर फिछले एक माहने में 36-37 परसेंट का रिटन दिया है जब कि पिछले 3 माईना में 70% से ज़्यादा का return दे चुका है अपने investors को क्या इस level पर भी share को buy किया जा सकता है ये company fundamentally कितनी strong है इस वीडियो के माध्यम से इसका हम stock analysis करेंगे future के prospect को समझने की कोसिस करेंगे ये पूरा detail जानने के लिए इस वीडियो को start करें उसके पहले मैं करना चाहूंगा अगर आप first time visitor है इस चैनल पर या आप तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe करके bell icon का बटन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो इस चैनल पर upload हो notification आपको मिलती रहे अलकाई अमीन्स केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाली एक ऐसी कंपनी जो मार्केट की लीडर है यह 1979 में इंकोर्पोरेट हुई थी और इसके फाउंडर है मिस्टर योगेश पुर्षारी अलकाई अमीन्स एक लीडिंग मैनिफेक्टिरिंग कंपनी है जो अलकाई अमीन्स की मैनिफेक्टिरिंग करती है इंडिया में और इसके फोड़क्ट न सिर्फ इंडिया में सेल होते हैं बलकि दुनिया के बहुत सारे कंट्री में इसके पोड़क्ट के सप्लाई किया जाता है जैसा कि मैं हमेशा काता हूँ कोई भी कंपनी कितनी फंडमेंटली स्ट्रॉंग है उसके लिए उसके एन्यूल रिपोर्ट देखे कम से कम आट से दस सालों का चाहे उसका प्रोफिट एन लॉस से स्टेटमेंट हो या बैलेंस इट हो अलकाईल अमिन्स का प्रोफिट एन लॉस से स्टेटमेंट देखे पिछले 11-12 सालों का तो यहाँ पर डेटा एबलेबल है 2009 से लेके 2020 तक का इस पिरियेड में सेल्स इसका 197 करोर से बढ़के 993 करोर हो जाता है अपरेटिंग प्रोफिट देखे तो यहाँ पर यह 21 करोर से बढ़के 267 करोर हुआ है इस पिरियेड में और उसका रिफ्लेक्शन इसके OPM के परसेंटेज पर देखने को मिलेगा पर यह लगतार इंप्रूब होता हुआ देखेगा क्योंकि यह 11 परसेंट जो 2009 के पिरियेड में हुआ करता था बढ़के 26 परसेंट तक पहुँच चुका है जो इसका लेटेस्ट एन्युल रिपोर्ट है मार्च 2020 तक का नेट प्रोफिट इसका काफी संदार तरीके से बढ़ा है पिसले 12 सालों में क्योंकि 6 करोड जो हुआ करता था 2009 में वो बढ़के 215 करोड हो चुका है अगर इसका कंपेरिजन इसके से करें तो यह काफी अच्छा परफोमेंस देते हुए कंपनी नजार आ रही है क्योंकि इसका सेल जो मातर 5 गुना हुआ है पिसले 12 सालों में इसका नेट प्रॉफिट करीब 34-35 गुना बढ़ा है अनिक पर सेयर भी इसका लगतार इंप्रूब होता हुआ दिख रहा है यह जो 2 रुपिया 70 पैसा हुआ करता था यह बढ़के 105 रुपिया 55 पैसा हो गया है पिसले 12 सालों में यह कंपणी ठिक ठाक डिविडेंट भी देती है इसलिए डिविडेंट पैसेंटेज भी स्टार्टिंग से 37-31 पैसेंट आपको दिखेगा बीज में एक बार के लिए यह 18 परसेंट या 19 परसेंट के रेंज में तो पहुंचा है लेकिन एक बार फिर से ये company थोड़ी सी improve करते हुई नजार आ रही है और 20 के period में 20-22% के range में पहुंचता है लेकिन फाइनली जो 2020 के annual report इसका आया था वहाँ पर ये company 19% के आज़ पास dividend payout दी है Alkaill Levins का पिछले 10 सालों का overall performance percentage वाई देखा जाए वहाँ पर भी एक company ने अच्छा growth दिखाया है और इस एक साल में इसने करीब 10% के आज़ पास अपना sales growth दिखाया है compounded profit growth पर नजा डाले तो पिछले एक साल में इसने 60% का profit book किया है जो कि इसके sales growth से काफी ज़्यादा और अच्छा नजार आ रहा है पिछले 3 साल में 55%, 5 साल में 33% और 10 साल में 34% ये देखने को मिल रहा है अगर इसके overall compounded profit growth को हम compare करके देखे compounded sales growth से तो ये काफी अच्छा नजार आ रहा है जो कि किसी भी company के लिए एक अच्छा संकेत है क्योंकि किसी भी company के लिए उसका sales growth तो माइने रखता ही है उससे पता चलता है company किस ratio में और किस rate पर grow कर रही है लेकिन उससे भी ज़्यादा important उसका profit growth होता है और अगर किसी company का profit growth उसके sales growth से अच्छा चल रहा है उसके लिए बहुत अच्छा संकेत माना जाता है stock price ये जियर पर नजार डाले तो ये company पिछले 10 सालों में multi-bagger साबित हुई है क्योंकि मात्र एक साल में ये company ने 330% का return दिया है तीन साल में 125% का पांच सालों में 92% का जबकि 10 सालों में 89% का इंडिया ने stock market को अगर देखा जाए तो गिने चुने companies है जो पिछले 10 सालों में लगता है तो यहां पर भी ये company बिल्कुल खरा उतरती है किसी भी investment purpose के लिए चाहें आप तीन साल या पांच साल के लिए करें या आप इससे भी ज़्यादा का time frame रखे हो return on equity भी इसका काफी अच्छा नजार आ रहा है क्योंकि यह लगतार 30% या इसके एप अप बना हुआ है एक साल में इसका return on equity का percentage 22% है तीन साल में 32% पांच साल में 30% और दस साल में भी इसने 29% का return on equity maintain किया है balance rate में हम इसके major part reserves और borrowing part को ही देखेंगे क्योंकि अगर overall picture कम देखने जाएंगे तो video का length काफी लंबा हो जाएगा यह detail भी मास 2009 के annual report से मास 2020 के annual report तक दिया हुआ है इस period में इस company के reserve 53 करोर से बढ़के 526 करोर पहुचा है यानि इस company ने लगतार अपने reserve को बढ़ाने में कामियावी हासिल की है बारोई यानि एक company के उपर जो 133 करोर का कर्ज हुआ करता था 2009 के annual report के हिसाब से 20 के period में थोड़ा सा बढ़ता हुआ दिख रहा है और मास 2014 में ये 51 करोर जबकि मास 2018 के annual report के हिसाब से 181 करोर हुआ है लेकिन यहां से company इंप्रूब करते हुए नजर आ रही है और फाइनली मास 2020 के annual report के हिसाब से इस company पर मास 87 करोर का कर्ज रहा गया है जो कि इसके market cap को देखा जाए तो ये negligible है Alkyla Means का ratio part को देखा जाए तो ये data भी यहां पर 2009 से लेके 2020 तक का दिया हुआ है return and capital employed का percentage लगातार इसका improve होता हुआ दिख रहा है क्योंकि जो 11% 2009 के साल में हुआ करता था annual report के हिसाब से वो बढ़के 41% तक पहुँच गया है जिसका impact हमने देखा इसके profit growth पर भी देखने को मिला है क्योंकि profit growth इस company का इसके sales growth से काफी तेजी से हुआ है ratio में data days भी इस company का improve होता हुआ दिख रहा है क्योंकि मास 2009 के annual report के हिसाब से जो 70 दिन का हुआ करता था वो घड के 60 दिन तक पहुँच चुका है मास 2020 के annual report के हिसाब से inventory turnover में भी इस company ने जबरदस performance दिया है क्योंकि जो 2.08 हुआ करता था 2009 के period में वो बढ़के 5.83 तक पहुँच चुका है देखा जाए तो यहाँ पर data available है जून 2018 quarter result से लेके मास 2021 quarter result तक promoters की holding इस period में almost constant बनी हुई है क्योंकि जून 2018 quarter result के इसाब से जो promoters की holding 24.19% हुआ करता था यह 24.13% है FIH की holding की यहाँ पर कुछ खास नजर नहीं आ रहा है और यहाँ पर हलकी सी gear out आपको देखने को मिलेगी यह 1.5% के आसपस हुआ करता था जून 2018 quarter result के इसाब से जो घट के 0.90% तक हो गया है D.I.S. की holding भी यहाँ पर कोई खास नजर नहीं आ रहा है अलकि यहाँ पर आपको थोड़ा सा improvement नजर आएगा क्योंकि यह 0.07% जो जून 2018 quarter result के इसाब से था बढ़के almost 10% के आसपस पहुँच चुका है government की holding starting से ना के बाराबर बनी हुई है लेकिन last quarter result जो मास 2021 का इसका आया था इसके इसाब से government की holding 0.46% दिख रहा है public की holding भी almost constant आपको नजर आएगा जो 24.19% जून 2018 के quarter result के इसाब से था यह घट के थोड़ा सा 22.98% यानि करिक 20% के आसपस बना हुआ है जैसे कि अब तक हमने देखा इस company ने बहुत सारे parameter पे अच्छाई performance दिया हुआ है उसकी वज़े से इसका pros का list थोड़ा सा लंबा नजर आ रहा है जबकि cons में एक मातरा आपको चीज नजर आएगी pros part को देखा जाए तो company ने पिछले कुछ सालों में अपने कर्ज को कम किया है और यह company almost dead free नजर आ रही है पिछले 5 सालों के record के इस company ने अच्छा profit growth दिखाया है और यह 33.04% CAGR नजर आ रहा है पिछले 3 सालों के record के इस company का return on equity भी अच्छा नजर आ रहा है और return on equity का track इसका करीब 32.07% का रहा है पिछले 3 सालों में पिछले कई सालों से लगतार यह company अच्छा और healthy dividend देती हुई नजर आ रही है इसलिए इसके dividend payout का percentage on average 20.24% है अगर इसके cons part को देखा जाए तो एक मातर निगेटिव चीज़ जो इस company में निकल कर आ रही है इसके share का current market price इसके book value से 26.26 times ज़्यादा चल रहा है और अमूमन हम देखते हैं अगर कोई company और उसका business अच्छा performance करते हुए नजर आता है तो उसके share का market price उसके book value से काफी ज़्यादा देखने को मिलता है ये रायलकाई लमिन्स के business और share का past performance जो अलमोस हमने पिछले 10 सालों का data देखा आगे बढ़ते हुए हम इसके investment checklist देख लेते हैं और फिर हम बात करेंगे क्या इस share को current market price पर buy किया जा सकता है एलकाई समिन्स केमिकल लिमिटेड के investment checklist को देखे तो इंटरेसिक वैल्यू उसके rate zone में है और जैसा कि हमने देखा इसके share का current market price इसके book value से ज़्यादा है और इंटरेसिक value rate zone में होने का मतलब है इसके share का current market price इसके सोभाविक value या fair value से ज़्यादा चल रहा है returns versus every rates इसके green zone में है क्योंकि FD से काफी अच्छा और सांदा return दिया है इस share ने पिछले कई सालों में ये company ठिक ठक dividend भी देती है इसलिए dividend returns भी आपको green zone में दिखेगा फिलाल ये share over about zone में नहीं पहुँचा है इसलिए entry point भी यहाँ पर green zone में नजर आ रहा है से आने वाली company है और specialized chemical की manufacturing करती है जिसका supply इंडिया और इंडिया के बाहर होता है current time में ये mid cap से belong करने वाली company है और इसका market cap 15,485 करोड देखने को मिल रहा है अगर इसके share price में volatility को देखा जाए तो ये moderate risk में चलता है क्योंकि ये nifty से 2.65 टाइम ज़्यादा volatile रहता है पिछले one week में इस share ने करीच 34% का return दिया है अपने investors को एक माईना का data देखे तो share market में बहुत ज़्यादा growth देखने को तो नहीं मिला था लेकिन इस share ने पिछले एक माईना में भी 38.28% का return दिया है क्योंकि इस period में इस share ने करीब 25-27% के आसपास return दिया है अपने investors को अगर maximum return की भी बात किया जाए तो ये share multi-bagger ये आपको नजार आएगा क्योंकि इसने January 2000 से लेके अब तक 30,289% के आसपास return दिया है ये share किसी जमाने में 2 रुपया 10 पैसा का हुआ करता था जो बढ़के इसने high 8443 रुपया तक पहुचा है S.I.P. के माध्यम से भी अगर कोई share में invest किया होगा तो उसको भी जबदस return मिला होगा क्योंकि पिछले 5 सालों में S.I.P. के माध्यम से इस share ने almost 1137% के आसपास return दे चुका है अपने investors को आप समझ सकते हैं अगर कोई share दो रुपया तिन रुपया पर किसी जमाने मर चलता है और वो share 8000 के पार्ट तक पहुंच जाता है कितना अच्छा return दे चुका है वो अपने investors को फरकाश में यहाँ पर बहुत जज़ा है analyst ने अपना opinion तो नहीं share किया है जो भी दो analyst ने अपना opinion share किया है उसमें दोनों analyst कमानना है इस share को अभी भी buy किया जा सकता है क्योंकि यह share आगे भी अच्छा return देने की काबिलियत रखता है पाइनली अगर बात किया जए क्या Alkyl Amines Chemicals Limited के share को current market price पर भी buy किया जा सकता है मेरे इसाब से chemical sector का future काफी अच्छा नजार आ रहा है और कुछ parameters जिस पर मैं कोई भी share का analysis करता हूँ जैसे return and capital employed का percentage, ROE का percentage, उसका earning per share, sales growth, profit growth उसके future का prospect और management, हर parameter पर यह company खड़ा उतरती है इसलिए मेरा अभी भी मानना है इस share को current market price पर भी buy किया जा सकता है लेकिन जो corona की वज़े से market का situation है, यहाँ पर अगर आपको invest करना है, SIP का रास्ता हापना है क्योंकि market में volatility बनी रहेगी और अगर आप SIP का माद्यम से जाते हैं तो आपका price का averaging हो जाएगा अगर आप trader है, तो भी आप इस share को consider कर सकते हैं बसरते आपका time horizon एक से डेड़ महिना का कम से कम हो क्योंकि हो सकता है market में volatility की वज़े से इसमें एक correction देखने को मिले और पिछले एक सब्ता या एक महिना में जिस तरीके से इसके share price में growth देखने को मिला है यहाँ पर थोड़ी सी विक वाली नजर आ सकती है, जिसका impact इसके share price में गिरावर के साथ देखने को मिल सकता है इसलिए better है, अगर आप इस share में trade करना चाहते हैं, थोड़ा सा time के duration ज्यादा लेकर चले हैं यह तोड़ा alkyl amins chemicals limited का overall analysis वीडियो के आखी पड़ा में मैं करना चाहूंगा, अगर आप इंडिया के बेस्ट ब्रोकिंग फ़र्म में डिमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, तो आप एंजर ब्रोकिंग और जिरोदा को कंसेर कर सकते हैं, क्योंकि यह companies ना सिर्फ अच्छी facilities दे अगर पसंद आए तो लाइक के बटन प्रेस करके अपनों के साथ सेर जरूर करें, लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, जाहें